मुझे ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे ना एक ऐसा सवाल आता है, चाहे वो आप यूट्यूब के कमेंट्स में बोलो, ईमेल पे बोलो, INSTAGRAM के डायरेक्ट मैसेज पे बोलो, जिसका मुझे एक ही रिप्लाई करना होता है कि भाई ऐसा नहीं होता है, कृपया आप थोड़ा सा इस पे जानकारी लें। सवाल क्या है, ईमेल्स क्या है, या फिर वो क्वेश्चंस क्या आते हैं? क्या इस क्वेश्चन ये आते हैं कि हमें Affiliate Marketing से ढेर सारा पैसा अर्न करना है, लेकिन कोई ऐसा तरीका बता दो कि एक हफ्ते में पैसा आना शुरू हो जाए, ऐसा कोई क्विक तरीका बता दो, जादुई तरीका बता दो। मैं आपको क्विक Affiliate Marketing से अर्न करने का कोई तरीका नहीं दे सकता, लेकिन मैं Affiliate Marketing से ढेर अर्न करने का बहुत एक्यूरेट तरीका दे सकता हूं। अगर आपको सुनना है तो आपको इस सेशन को देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा और उसके बाद ही आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या Affiliate Marketing आपके लिए है। अगर है तो करना, अगर नहीं है ना तो आप बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करना, क्योंकि आप भी उसी पोजीशन पे दोबारा आ जाओगे जहां पर आज की डेट में कुछ यूथ हैं जो क्विक मनी के चक्कर में आए तो थे लेकिन हाथ जला के निकल गए और फिर बाद में गालियां देते हैं कि Affiliate Marketing जैसा कुछ एग्जिस्ट नहीं करता, इसमें कोई बेनिफिट नहीं है। तो I hope आप चीजों को आप समझ पा रहे हैं। चलो मैं आपको जल्दी से समझाता हूं कि अगर आपको Affiliate Marketing करना है तो सबसे कॉमन चीज और सबसे बेसिक चीज क्या रखनी है। आपको सबसे बेसिक चीज जो अपने माइंड में रखना है, that is your objective. आपका ऑब्जेक्टिव Affiliate Marketing में क्या होना चाहिए? ऑब्जेक्टिव मतलब गोल। अब आप कहोगे डेफिनेटली गोल क्या होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, अर्न करने आ रहे हैं। बस यही मेन गलती हम सब कर जाते हैं। अब यहां पर गलती क्या है? पैसे के बारे में सोचना गलती है क्या? बिल्कुल भी नहीं। पैसे के बारे में सोचना गलती नहीं है। गलती यह है कि दिमाग में पैसे को बेस लेके अगर आप Affiliate Marketing में आ रहे हो तो आप बहुत जगह पे ऐसे डेस्परेशन के चलते मिस्टेक्स करते हुए चलोगे, जिसके बाद आपका जो एंड रिजल्ट जो कि पैसा होना चाहिए था वही नहीं आएगा। कैसे? मैं इसको प्रूफ करने की कोशिश करता हूं, आप ध्यान से सुनो, आपके ही काम की चीज है। मुझे तो पता है, मुझे वीडियो बनाने की भी जरूरत नहीं है अपने लिए, मैं आपके लिए बना रहा हूं, तो ध्यान से सुनो। देखो क्या होता है, जब हम किसी भी Affiliate Marketing को करने के लिए सबसे पहला काम क्या करते हैं, ट्रैफिक को जनरेट। ट्रैफिक को जनरेट करने के लिए हम बहुत सारे डेस्परेशन का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हमें क्विक मनी चाहिए होता है। डेस्परेशन के चलते क्या क्या कर लेते हैं हम, सुन लो। आप क्या करते हो, एफिलिएट लिंक जनरेट करते हो। फॉर एग्जाम्पल वो क्लिक बैंक का है, डी स्टोर का है, या फिर वॉरियर प्लस का है, जेवीजू का है, इंपैक्ट का है, सीजे का है, किसी का भी है, मुझे नहीं पता, अमेजॉन का है, किसी का भी है। आप उस लिंक को अब सोचते हो कि लिंक मिल गया ना, अब मैं इससे ढेर सारा पैसा अर्न करूंगा। कैसे? मैं इसको स्पैम कर दूंगा। मैं क्या करूंगा, मैं जल्दी से जाऊंगा फेसबुक के ग्रुप्स ढूंढूंगा, उनको ज्वाइन करूंगा, वहां पर जाके इस पर्टिकुलर लिंक को मैं पेस्ट करता रहूंगा back to back, back to back, back to back, जिससे क्या होगा, लोग क्लिक करेंगे और मैं अर्न करना शुरू कर दूंगा। ऐसे ही है ना, बहुत सारे आपने यूट्यूब वीडियो ऐसे भी देखे होंगे कि आप पिंटरेस्ट पे जाओ, इस लिंक को पेस्ट कर दो, आप INSTAGRAM पे जाओ, बायो पे इसको पेस्ट कर दो, आप वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो आपको सिखाया जाता है। लेकिन यही सबसे बड़ी जो गलती है वो ये है कि आपको ये नहीं बताया जा रहा कि भाई वो लिंक तो मात्र 1% ऑफ टोटल Affiliate Marketing है। वो लिंक खाली 1% का वेटेज रखता है कि यार चलो आपके पास लिंक है, अब अगर किसी ने उस लिंक को क्लिक करके प्रोडक्ट को बाय कर लिया तो आप कमीशन अर्न करोगे, लेकिन प्रोडक्ट बाय कौन करेगा वो तो नहीं बताया, और प्रोडक्ट बाय क्यों करेगा ये और भी ज्यादा जरूरी था बताना, लेकिन वो नहीं बताया गया। बस यही वो कहानी स्टार्ट होती है Affiliate Marketing की, जहां पर आज अगर आपने इसको समझ लिया तो समझ लो आपका जो माइंडसेट है ना वो आईआईटी से निकला हुआ बच्चा जैसे इंजीनियरिंग करता है ना, वैसे आप आज इस वीडियो के बाद ना Affiliate Marketing करना शुरू कर दोगे। आपको ना Affiliate Marketing से पहले एक छोटा सा काम कर लेना है, आपको डॉक्टर बनना है। अब आप कहोगे मजाक कर रहे हो क्या, डॉक्टर बनने के लिए चार साल, अब मैं दोबारा पढ़ाई करूं डॉक्टर की तब जाके मैं Affiliate Marketing करूंगा, मैं तो डॉक्टर बन के ज्यादा अर्न कर लूंगा, मैं Affiliate Marketing क्यों करूंगा? अच्छा मैं बता देता हूं, देखो Affiliate Marketing के लिए डॉक्टरी की पढ़ाई नहीं करने के लिए बोल रहा, डॉक्टर काम कैसे करते हैं वो करने के लिए बोल रहा हूं। आपको पता है डॉक्टर जो है इस दुनिया के सबसे बेहतरीन एफिलिएट मार्केटर है। वो ऐसे एफिलिएट मार्केटर है कि हम उससे हर बार उसका एफिलिएट प्रोडक्ट खरीदते हैं और हमें पता भी नहीं चलता, और हम बार बार खरीदते हैं, बार बार खरीदते हैं और बार बार खरीदते हैं। आप कंफ्यूज हो रहे हो कि डॉक्टर से Affiliate Marketing का प्रोडक्ट खरीदते हैं, ये कैसी बातें कर रहे हो? जी हाँ, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूं। आपके आंखों के सामने चीजें थी लेकिन आपको शायद समझ नहीं आई। जी हाँ, मैं सही बोल रहा हूं, आपके आंखों के सामने चीजें थी लेकिन आपको आज तक कभी उस एंगल से उसको देखा नहीं था। अब अगर देखोगे ना तो आपको चीजें ज्यादा समझ आएंगी और उसका रिवर्स इंजीनियरिंग करके आप चीजों को अपने फेवर में ले आओगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बीमार होता हूं तो मैं सबसे पहला काम क्या करता हूं, मैं डॉक्टर के पास जाता हूं। मैं डॉक्टर के पास जाके क्या बोलता हूं कि डॉक्टर साहब मैं बहुत ज्यादा आज फीवर फील कर रहा हूं और मेरी तबीयत खराब हो रही है, प्लीज इसको आप बताइए मुझे क्या करना चाहिए। तो डॉक्टर क्या करता है, अपना स्टेथोस्कोप लगाता है, मुझे चेक करता है, थोड़े बहुत चीजें मुझसे पूछ लेता है और उसके बाद सीधा अपना पर्चा उठाता है, ये मेडिसिन लो, ये मेडिसिन लो और ये वाले टेस्ट करा के लाओ। बस उसका Affiliate Marketing शुरू हो जाता है वहां से। अब उसने मुझे जो फीस लिया वो तो लिया, लेकिन अब आपको पता है मैं उस मेडिसिन को अगर लूंगा, उस ब्रांड के मेडिसिन को अगर लूंगा, उसके बताएगा टेस्ट कराऊंगा, तो मेडिसिन कंपनी जो फार्मा कंपनी है वो भी उस डॉक्टर को कमीशन देगी और जहां से टेस्ट कराऊंगा वो भी उसको कमीशन देगी और इस तरीके से उस डॉक्टर का एफिलिएट कमीशन जनरेट हो जाता है और ये हर बार होता है। अब यहां से मोरल ऑफ द स्टोरी समझने की कोशिश करो और आप देखना कि आपका जो माइंडसेट है ना Affiliate Marketing को लेके वो इतना परिपक्व हो जाएगा कि आप प्रिपेयर हो जाओगे कि अब आप एक अच्छे एफिलिएट मार्केटर बन सकते हो। देखो आपको क्या करना है, आपको ना भी एक डॉक्टर जैसा एक रुबाब रखना है। किस चीज में? अपने फील्ड में, अपने निच के अंदर। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं कि आप फाइनेंस में बहुत अच्छे हो, तो लोग आपको फाइनेंस रिलेटेड एक गुरु माने, लोग आपको फाइनेंस रिलेटेड एक अच्छा एक्सपर्ट माने, और जब भी उसको फाइनेंस से रिलेटेड कभी बीमारी हो ना तो उसको आपकी याद आए, वो दौड़ा दौड़ा आपके पास आए। जब वो आपके पास आएगा तब क्या होगा, तब आप उसे बोलोगे कि ये चीज कर ले, मैं ये लिख के दे रहा हूं, ये वाला इंश्योरेंस खरीद ले, ये वाला म्यूचुअल फंड खरीद ले, यहां पर इतना टैक्स बचा ले, इतना कर ले, ये कर ले, वो कर ले, और इस तरीके से उसने आपकी बात हंड्रेड परसेंट माननी है क्योंकि वो खुद आया था आपके आया था।
अपनी बीमारी को लेकर, अपने फाइनेंस से रिलेटेड। उससे क्या होगा, अगर आप एफिलिएटेड थे किसी ब्रांड से जिसका आपने उसको डिटेल दिया तो आपको वहां से कमीशन मिल गया। तो इसी को ही तो Affiliate Marketing कहते हैं और यही ऑनलाइन में भी करना होता है। ऑनलाइन आने का मतलब ये नहीं है कि हमारे पास हर चीज बहुत ईजिली अवेलेबल है तो हम चीजों को खराब कर सकते हैं। हमें लगता है कि ऑनलाइन अगर है ना तो लिंक क्या है, व्हाट्सएप कर दो, ये कर दो, फेसबुक में डाल दो, पिंटरेस्ट में डाल दो, INSTAGRAM पे डाल दो। नहीं, डालना नहीं होता है। आपको ऑनलाइन में भी अपनी एक रेप्यूटेशन के साथ काम करना होता है अगर आपको लॉन्ग टर्म गेम खेलना है। अगर आपको शॉर्ट टर्म गेम खेलना है तो तरीका है मेरे पास जिसके अंदर आपको मैं बोल सकता हूं कि आप एक काम करो, एक लैंडिंग पेज बनाओ, उस पर गूगल एड्स चला दो, लेकिन बहुत रिस्की हो जाएगा आपके लिए। अगर आप एक बिगिनर हो, आपके छोटे मोटे लालच के लिए आप अपना बहुत सारा पैसा जो है वो बर्न कर सकते हो। बहुत पैसा मैंने लोगों को फूकते हुए देखा है। और Affiliate Marketing के लिए गूगल एड, फेसबुक एड चला के Affiliate Marketing करना मैं किसी तरीके से समझदारी नहीं मानता। आपको अगर सच में Affiliate Marketing करना है तो प्लीज आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले ना अपने निच में लोगों को अपनी एक्सपर्टीज दिखा। वो करने के लिए आप बहुत सारी चीजों का इस्तेमाल यहां पर कर सकते हो। पहले तो आप ये बताओ, चीज समझ आ गई कि अगर आपको लॉन्ग टर्म Affiliate Marketing करना है, जैसे कि मेरी तरह मैं लॉन्ग टर्म Affiliate Marketing में बिलीव करता हूं कि मैंने अपनी इमेज मार्केट में एज अ डिजिटल मार्केटर बनाई है, मैंने अपने कंटेंट की image as a digital marketing expert content के तौर पे बनाई है। तो अगर मेरे कंटेंट पे कोई आता है तो वो मेरे थॉट्स को पढ़ता है, वो थॉट्स को समझता है और उसको मैं उसकी बीमारी को सॉल्व करने में उसकी हेल्प करता हूं through my content, through my presence, through my appearance मैं उसको कंप्लीट करता हूं। और जिससे मेरा Affiliate Marketing जो है वो ऑटोमेशन मोड पे, वो भी ऑर्गेनिक मोड पे, ऑटोमेशन पे चलता रहे। तो यहां से ये लॉन्ग टर्म चीज हो गई। अब यहां पर ये कभी बंद नहीं हो सकती अनटिल एंड अनलेस मैं बिल्कुल ही इसको फोकस करना बंद कर दूं, नहीं बंद हो सकता। यही तो चीज मैं आपको करने के लिए बोल रहा हूं कि आप अपना ऑनलाइन प्रेजेंस लाओ, क्रिएट करो और अपनी जो रेपुटेशन है ना वो एक अच्छे एफिलिएट मार्केटर के तौर पे बनानी शुरू कर दो। और मैं कहूंगा आप अगर सिर्फ कंटेंट पे भी फोकस करोगे ना अपने, तो आपकी Affiliate Marketing ऑटोमेटिकली हो जाएगी। लेकिन आपका एक निच डिसाइडेड होना चाहिए। आपको लोग किसी एक पर्टिकुलर चीज के लिए एक्सपर्ट माने तभी आप Affiliate Marketing कर पाओगे। वरना अगर मैं बात करूं, मार्केट में बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनको आप जानते भले ही हो, जिनके व्यूज बहुत आते हैं, लेकिन वो कभी अच्छा Affiliate Marketing नहीं कर पाएंगे। एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं जो वीलॉगिंग करते हैं, वीलॉग करते करते किसी एक प्रोडक्ट के बारे में वो रिव्यू देना शुरू कर दे, तो क्या आप उस रिव्यू को इतना सीरियसली लोगे? एग्जांपल के तौर पे मैं बात करता हूं फ्लाइंग बीस्ट। फ्लाइंग बीस्ट क्या करता है, डेली वीलॉगिंग करता है। अगर उसने कभी आपको किसी म्यूचुअल फंड को खरीदने के लिए बोला तो क्या आप खरीदोगे? लेकिन अगर वही मैं बात करूं कि प्रांजल कामरा के चैनल पे वो किसी म्यूचुअल फंड को खरीदने की बात कर रहे हैं, तो आप डेफिनेटली उनका सुझाव मानोगे और वो अपने Affiliate Marketing को बहुत जबरदस्त तरीके से वहां से निभा सकते हैं। तो यही आपको मेजर फोकस करना है। तो आज की थ्योरी में ना मैंने सिर्फ आपको ये समझाने की कोशिश की है कि जरूरी नहीं है कि आपको Affiliate Marketing करने के लिए बहुत सारा पैसा डुबाना है, लेकिन जरूरी ये है कि आपको Affiliate Marketing करने के लिए अपने ऑडियंस का ट्रस्ट बिल्ड करना पड़ेगा, अपने ऑडियंस को अपनी एक्सपर्टी दिखानी पड़ेगी, ताकि वो जब भी पेन फील करे उस पर्टिकुलर फील्ड को लेके, उसको आपकी याद है, वो आपके पास आए और आपसे वो सेटिस्फाई होके आपके बताए किसी भी प्रोडक्ट या सर्विसेज को वो ऑप्ट करने में हिचकिचाए नहीं। And that is known as my way of affiliate marketing and the organic way of affiliate marketing. इसमें जरूर टाइम लगेगा, लेकिन एक पीरियड के बाद जितना भी आप टाइम लगा रहे हो डिपेंड करेगा कि आपकी स्पीड कितनी है आपको चीजों को अचीव करने में, तो उस पीरियड के बाद ना आपकी लाइफ स्मूथ हो जाएगी। अब आप किसी पर डिपेंड नहीं रहोगे, कोई एड चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि एड चलेगा तो ही आपका रिटर्न आएगा, बिल्कुल नहीं। अब चीजें ऑटोमेटिक होती जाएंगी। आप कंटेंट बनाते रहोगे, आप ब्लॉग लिखते रहोगे, आप वीडियो बनाते रहोगे, आप ईमेल करते रहोगे, लोग ऑटोमेटिकली आपको ट्रस्ट करना शुरू करेंगे। आपका Affiliate Marketing का जो भी प्रोडक्ट होगा उसका कन्वर्जन जो है ना वो ऑर्गेनिकली आता रहेगा। तो इसे कहते हैं एक best way of doing affiliate marketing. बाकी इसके अलावा भी बहुत सारे और तरीके हैं जिसमें इनऑर्गेनिक एड्स वगैरह चला सकते हो, लेकिन मैंने आज तक कभी उसको प्रेफर नहीं किया है, इसलिए मैं सजेशन भी नहीं दूंगा, क्योंकि जिस गली जाना नहीं है उस गली का पता क्यों पूछना। तो एग्जैक्टली मैं भी आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पेड एड चला के Affiliate Marketing को कभी भी अंजाम मत देना। बाकी तरीके बहुत सारे मेरे इस चैनल पे आते रहेंगे। बाकी आज का आपको मेरा एक्सपीरियंस अच्छा लगा तो आप कमेंट में थोड़ा सा मुझे मोटिवेट कर सकते हैं, सेशन को लाइक कर सकते हैं, और चैनल पे अगर नए थे सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, क्योंकि मैं वीडियोस प्रैक्टिकल भी देता हूं Affiliate Marketing पे, जो कि आप चाहो तो अभी रिसेंटली भी देख सकते हो मेरे चैनल पे जाके। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys have a nice day, see you and bye.